हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। नवोदय विद्यालय समिति से नया नोटिस जारी किया गया है। PERMANENT sarkarinaukri non teaching staff के लिए जो date है वो आगे बढ़ा दी गई है। 30 अप्रैल 2024 का जो है वो नया नोटिस है। ऑफिशियल वेबसाइट पर सबसे ऊपर ही आप लोगों को टाइटल में लिखा हुआ मिलेगा, extension of last date for submission of application under NVS direct recruitment drive 2024 for non teaching post. तो जिन कैंडिडेट ने अभी तक आवेदन नहीं किया है, क्योंकि 30 अप्रैल last date थी, इस date को बढ़ा दिया गया है। कल की ही date में जो है ये नया नोटिस जारी किया गया है। नवोदय विद्यालय समिति, शिक्षा मंत्रालय, स्कूल शिक्षा साक्षरता विभाग, भारत सरकार। तो इसमें, अ, जो पोस्ट थी ऑनलाइन एप्लीकेशन करने के लिए, female staff nurse, assistant section officer, audit assistant, junior translation officer, legal assistant, stenographer, computer operator, catering supervisor, junior secretariat assistant, headquarter RO cadre, junior secretariat assistant, JNV cadre, electrician cum plumber, lab attendant, mess helper and multitasking staff. तो ये नॉन टीचिंग पोस्ट की जो vacancy आई हुई थी, अंतिम date जो है वो बढ़ा दी गई है 30 अप्रैल 2024 से लेकर 7 मई 2024। ठीक है, ध्यान रखना है, 7 मई 2024 तक आप लोग आवेदन कर सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन, एज लिमिट क्या है, कैसे जो है अप्लाई करना है, पिछले वीडियोस आप देखिएगा, उसमें आप लोगों को मिल जाएगा। नहीं तो आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पर जैसे ही आते हैं, पूरा विज्ञापन जो है दोबारा से देखने के लिए आप लोगों को serial number 6 notification for the direct recruitment drive 2024 various non teaching post. sarkarinaukri है, PERMANENT vacancy है। कुछ, अ, जो पोस्ट हैं उसमें केवल ग्रेजुएशन पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, कुछ में ट्वेल्थ पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। तो बिल्कुल आप लोग, अ, जो है आवेदन जरूर करें। ये sarkarinaukri है, PERMANENT vacancy है और 7 मई तक अब आवेदन कर सकते हैं। 15 मार्च 2024 का जो है नोटिफिकेशन है, इसे आप लोग जो है, अ, डाउनलोड कर लेंगे और पूरा विज्ञापन पढ़ेंगे और उसके बाद जो है वो आवेदन कर सकते हैं। ये पूरा विज्ञापन है, 32 पेजेस की ये पीडीएफ फाइल है। तो देख सकते हैं जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट के लिए जो, जो कि पोस्ट कोड है 9, सैलरी बेसिक पे ही जो है 19,900 है और 63,200 तक जो है सैलरी रहेगी। यहाँ पर केवल ट्वेल्थ मांगा है और टाइपिंग स्पीड मांगी है। इसी तरीके से और पोस्ट है। ठीक है, तो जैसे ही विज्ञापन जारी होता है समय से पहले आप लोगों को वीडियो के माध्यम से सूचना दी जाती है। तो ये vacancy है, लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा इसी वीडियो के नीचे, ताकि दोबारा से जिन कैंडिडेट ने फॉर्म अप्लाई नहीं किया है और अप्लाई करना चाहते हैं तो बिल्कुल आवेदन करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.